हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मैं हूं मनोज। आज दोस्तों मैं आपके लिए लेके आया हूं हलवाई जैसे वेजिटेबल पकोड़े आप घर पे कैसे बना सकते हैं वो आपको बताऊंगा इस वीडियो में। वीडियो में बने रहिए और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए फ्रेंड, vegetable pakora बनाना शुरू करते हैं। हलवाई जैसे वेजिटेबल पकोड़े बनाने के लिए हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है दोस्तों, आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। वीडियो शुरू से लेके लास्ट तक देखिए, मैं आपको हर एक चीज़ बताऊंगा आप किस तरीके से घर पे पकोड़े बना सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों एक डिब्बो ले लेना है, इसमें ऐड करेंगे आधा कप बेसन का। ये मैंने बेसन को ऐड कर दिया है डिब्बोल में। आधा कप मैं इसमें ऐड करूंगा कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर से बहुत क्रिस्पी हो जाते हैं पकोड़े। आधा कप मैं ऐड करूंगा इसमें मैदा का। आधा चम्मच ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। नमक करेंगे ऐड स्वाद अनुसार, जितना भी आपको नमक चाहिए ऐड कीजिए। साथ में ऐड करेंगे अजवाइन, ये मैंने अजवाइन ऐड कर दिया है। एक चम्मच ऐड करेंगे चाट मसाला, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। और ये मैंने पालक ले लिया है, इसको काट लेते हैं। ये मैंने धो के रखा हुआ है पालक। पालक को एकदम बारीक नहीं करना है। साथ में दो से तीन हरी मिर्च, इसको भी काट लेते हैं। इसके बाद दोस्तों आपने आलू को अच्छी तरीके से धो के छील लेना है और इस तरीके से आपने देखिए, इस तरीके से आपने आलू को काटना है। जब भी आप आलू काटें एक चीज़ का ध्यान रहे, आलू ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए और ना ज़्यादा पतला होना चाहिए। तो आपने आलू को एक साइज़ से काटना है। इस तरीके से देखिए, इस तरीके से आपने आलू को काट लेना है। साथ में हम काटेंगे प्याज। ये देखिए प्याज को भी काट लेते हैं। प्याज को भी एकदम बराबर काटिए, मोटा पतला नहीं होना चाहिए। फूलगोभी काटेंगे बिल्कुल रफली। ये देखिए फूलगोभी मैंने काट दी है। इसके बाद दोस्तों हम इसको मिक्सचर में ऐड करेंगे। ये देखिए ऐड कर लेते हैं, आपने भी इसके बाद ऐड कर लेने हैं। इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपने मिक्स कर लेना है। और इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया। हल्का सा आपने इसमें पानी डालना है। देखिए मैं थोड़ा सा पानी डाल दिया है, पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है। ये देखिए, और इसके बाद इसको मिक्स करना है। ये पतला नहीं होना चाहिए, थिक रखना है, तभी पकोड़े एकदम क्रिस्पी और, और बढ़िया बनेंगे। ये देखिए ये एकदम बढ़िया बन गया है, पकोड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। ये देखिए पकौड़ों का जो मसाला मैंने बनाया है बहुत बढ़िया बन चुका है। इसके बाद दोस्तों हम इसको फ्राई करेंगे। तेल का टेम्परेचर नॉर्मल है, ज़्यादा हाई फ्लेम पे पकोड़े फ्राई नहीं करने, नहीं तो पकोड़े जल जाएंगे। इसके बाद दोस्तों आपने पकोड़ों का साइज़ बना लेना है, स्टैंडर्ड साइज़, जिस साइज़ के आपको पकोड़े चाहिए। ये देखिए ऐसे आपने पकोड़े लेने हैं और इसके बाद इसको तेल में फ्राई करना है। देखिए इस तरीके से आपने थोड़ा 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 करके इसको फ्राई कर लेना है। स्लो गैस में हम इसको पूरा फ्राई कर लेते हैं। ये देखो मैंने सारे पकोड़े डाल दिए हैं तेल में और ये बनने लगे पकोड़े, हलवाई जैसे पकोड़े बनेंगे। आप इसको घर पे ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छे बनेंगे आपसे भी। और इसको हाफ डन कर लेते हैं, पाँच मिनट के लिए तेल से इसको बाहर निकाल देते हैं। इसके बाद फिर डालेंगे इसको और ये फिर क्रिस्पी हो गया है। बहुत ही अच्छे बने हैं पकोड़े। ये देखिए निकाल देते हैं पकोड़ों को बाहर तेल से। ये देखिए पकोड़े बहुत ही अच्छा कलर और पकोड़े बने हैं। इसके बाद इसको एक डिप बोल में डाल देंगे। इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला। हलवाई जैसे पकोड़े दोस्तों बन चुके हैं। आप इसको घर पे ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छे बनेंगे आपसे भी ये पकोड़े। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ, तब तक जुड़े रहिए मेरे चैनल Cooking With Manoj में।